एक समय की बात है एक छोटे से गाव में एक गरीब लड़का नामकरन सम रहता था उसकी इस वीडियो में हम सीखेंगे किड्स एनिमेशन स्टोरी वीडियो बनाना चाहिए तो हम लास्ट में इन हिंदी लिखकर सर्च कर देंगे अब हमारे सामने हिंदी में स्टोरी आ गई है अगर आपको स्टोरी अच्छी ना लगे तो आप रही जन्रेट पर क्लिक करके और भी स्टोरी जन्रेट करवा सकते हैं फिर स्टोरी को यहां से कॉपी कर लेंगे अब हम इस स्टोरी को वाइस में कनवर्ट करेंगे तो उसके लिए हम गूगल पे सर्च करेंगे टी टी में कर उसके बाद फर्स्ट वाड़ी साइट पर किलिक करके इसे ओपन कर लेंगे फिर हम यहां से अपनी स्टोरी को पेस्ट कर लेंगे फिर लैंग्वेज वाले आइकन पर किलिक कर गे हम अपनी लैंग्वेज चेंज कर लेंगे फिर हम यहां से मैन और वोमेंस दोनों में से एक की वोई सेलेक्ट कर लेंगे फिर इसमें ये कैप्चा फील करेंगे उसके बाद कनवर्ट टू स्पीच पर किलिक करेंगे फिर ये कुछी सेकिंडों में आपकी स्टोरी की वोईस जन्रेट करके दे देगा मैं आपको थोड़ी वोईस सुना देता हूँ एक समय की बात है एक छोटे से गाव में एक गरीब लड़का नामकरण सम रहता था फिर हम डाउनलोड वोईस फाइल पे किलिक करके आडियो फाइल को डाउनलोड कर लेंगे अब हम अपनी स्टोरी के लिए इमेजिस लेंगे उसके लिए हम गूगल में जाके लैक्सिका आर्ट ओपन करेंगे यहां से हम अपनी स्टोरी की एक दो लाइन पेस्ट करके सर्च कर लेंगे इससे हमारी स्टोरी से रिलेटिड इमेजिस निकल कर आ जाएंगी फिर यहां से हम एक एक करके अपनी स्टोरी की सारी फोटो इमेजिस डाउनलोड कर लेंगे और आप अपने अनुसार भी स्टोरी से रिलेटिल फोटो सर्च करके निकाल सकते हो अब हम इमेजिस को वीडियो में कनवर्ट करेंगे तो उसके लिए हम Google पे जाके Runway सर्च करेंगे फिर हम First वाली वेबसाइट पे किलिक करेंगे तो Runway का Official Page Open हो जाएगा फिर हम Try Runway For Free पर किलिक करेंगे फिर Try For Free वाले पलाइन पर किलिक करेंगे फिर Runway का Home Page Open हो जाएगा यहां आपको काफी सारी option मिलेंगे बट हमें image से वीडियो बनाना है तो हम यहां पर किलिक करेंगे फिर हम यहां पर अपनी images अप्लोड कर लेंगे फिर यह कुछी second की processing लेने के बाद आपकी image को यहां पर अप्लोड कर देगा फिर हम जनरेट वाले icon पर किलिक करेंगे तो हमारी image to video जनरेट होने लग जाएगी फिर यह कुछी second में आपकी वीडियो को जनरेट करके दे देगा फिर हम डाउनलोड वाले icon पर किलिक करके अपने वीडियो को डाउनलोड कर लेंगे इसी तरह से हम सारी images को वीडियो में convert कर लेंगे अब हम इन सभी वीडियो को edit करेंगे आप वीडियो editing के लिए कोई भी app या कोई भी software यूज़ कर सकते हो पहले हम सभी वीडियो को एक एक करके इसमें add कर लेंगे जब मैं आपको play करके दिखा देता हूँ उसके बाद हम इन वीडियो को जो हमने voice create की थी उनके साथ mix कर देंगे फिर हम इसे उपर से export कर लेंगे अब आपकी वीडियो ready हो गई है पर इस वीडियो को आप किसे भी platform पर यूज़ कर सकते हो पर इसमें आपकी वीडियो कर देंगे